आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं किस तरह से बहुत ही आसान स्टेप में आप वाईफाई डिवाइस के माध्यम से आप अपने CP plus company के DVR में इस डिवाइस को लगाने के बाद आप वाईफाई के माध्यम से इंटरनेट कनेक्शन एक्सेस कर सकते हैं अपने इस DVR में। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली, कौन कौन सी वो डिवाइस है जो हमारी CP plus company के DVR में ये डिवाइस सपोर्ट करने वाली है और इसके साथ वो डिवाइस लगाने के बाद हमें कौन सी सेटिंग करनी है अपने DVR में जिससे हमारा वाईफाई एक्सेस करने लगे, जिससे हम वाईफाई के माध्यम से अपने DVR को कनेक्ट कराने के बाद हम अपने DVR को ऑनलाइन कर पाएँ। तो सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप मिलने वाली इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पर इस वाईफाई डिवाइस को अपनी CP plus company के DVR में कनेक्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा CP plus company का DVR है जो कि ऑरेंज सीरीज का है। ये आपको कहाँ पे चेक करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप अपने DVR की स्क्रीन पर आ जाइएगा, यहाँ पे माउस से आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते ही आपको मेन मेनू में आ जाना है। मेन मेनू में आते ही आप पासवर्ड अगर पड़ा है पासवर्ड डाल लीजिएगा। तो फटाफट पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ, जिससे आपको ये कन्फर्म हो जाए कि जिस DVR में हम ये सेटिंग करने वाले हैं वो सेम सीरीज का DVR है। ऐसा ना हो आप सेटिंग फॉलो करते जाइए और बाद में आपको वो ऑप्शन ही ना मिले। तो मैं आपको चेक करा देता हूँ, ये सेम सीरीज का DVR होना चाहिए जिससे आपको जो है सेम मेथड जो है फॉलो करने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे हमने अपने DVR को लॉगिन कर लिया और यहाँ पे लॉगिन करते समय यहाँ पे देख सकते हैं एक यहाँ पे हमारा CP plus orange लिख के आ रहा है। मैं आपको जूम करके दिखाने की भी कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे वीडियो में। यहाँ पे देख सकते हैं CP plus orange लिख के आ रहा है, तो मतलब सेम सीरीज का ये DVR है। अब यहाँ पे चैनल से फर्क नहीं पड़ता, कितने भी चैनल का हो, चार आठ सोलह कोई भी हो सकता है, बस यहाँ पे सीरीज सेम रहनी चाहिए। CP plus orange series का ये मेरा DVR है जिसमें मैं स्टेप बताने जा रहा हूँ। और आपका भी DVR अगर ऑरेंज सीरीज का होगा तभी सेम स्टेप आप फॉलो कर पाएंगे। सेम जो है आपको स्टेप वहाँ पे देखने को मिलेगा जैसे मैं यहाँ सेटिंग बताने वाला हूँ। तो फटाफट बात कर लेते हैं सबसे पहले इस वाईफाई डिवाइस की। यहाँ पे वाईफाई डिवाइस जो जो इस DVR में कंफर्टेबल है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके वहां से चेकआउट भी कर सकते हैं या बाई करना चाहें तो बाई भी कर सकते हैं। तो अभी मेरे हाथ में जो रेंज कंपनी का ये जो वाईफाई डिवाइस है, तो इसको फटाफट ओपन करने के बाद मैं जो है अपने इस DVR में प्लग कर लूँगा। DVR में सिंपल जो जहाँ यूएसबी पोर्ट होता है वहाँ पे ये आपका जो है वाईफाई डिवाइस लगेगी। वाईफाई डिवाइस जो जो मैं आपको कंफर्टेबल मैंने पहले बताया था, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो वहाँ से जो भी आपको अपने हिसाब से प्राइस के हिसाब से जो भी आपको बेस्ट लगेगा आप वहाँ से जाके बाई कर लीजिएगा। तो अब इस वाईफाई डिवाइस को हम प्लग कर लेंगे अपने इस DVR में। तो इस DVR में देख सकते हैं एक यूएसबी पोर्ट मेरा खाली, एक में माउस लगा, एक पोर्ट हमारा यहाँ पे खाली है। तो इस खाली वाले पोर्ट में इस वाईफाई डिवाइस को हमने इंसर्ट कर दिया है। इस डिवाइस को इंसर्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे कैमरे की स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आ चुका है यहाँ पे डिस्प्ले पे वाईफाई ऑटो कनेक्शन का। तो यहाँ से हम इसको कैंसिल कर देते हैं और वापस से हम राइट क्लिक करके मेन मेनू में जाते हैं। मेन मेनू में जाने के बाद अगर पासवर्ड मांगेगा पासवर्ड डाल लीजिएगा। अभी हमने लॉगिन किया था इसलिए पासवर्ड नहीं मांग रहा है। अब आप जाइएगा सेटिंग पे। सेटिंग ऑप्शन पे जाने के बाद आपको जाना है नेटवर्क पे।
नेटवर्क पे जाने के बाद आपको आ जाना है, यहाँ पे देख सकते हैं वाईफाई आपको दिखेगा, तो वाईफाई पे आपको क्लिक कर लेना है। वाईफाई पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा अगर वेट करिएगा तो आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपके वाईफाई अगर ऑन है वहाँ पे जितने भी सिग्नल आपके शो कर रहे हैं तो यहाँ पे आ जाएंगे सारे ऑप्शन। अभी यहाँ पे मेरा एक वाईफाई शो कर रहा है जो, जो कि मेरा खुद का वाईफाई है। अब यहाँ से आपको अपने वाईफाई से कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे वाईफाई ऑटो कनेक्ट पे आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको अप्लाई कर देना है, जिससे ये सेटिंग हमारी सेव हो जाए। और यहाँ पे जिस वाईफाई कनेक्शन से आपको परमानेंट आपको यूज करना है या आप चाहें बाद में उसको चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जो आपको वाईफाई यूज करना है आपके अपने डीवीआर में ऑनलाइन करने के लिए, उस वाईफाई कनेक्शन को चूज़ कर लीजिएगा। जैसे मेरा यहाँ पे एक ही वाईफाई कनेक्शन चूज़ कर रहा है, यहाँ पे एक ही वाईफाई है। तो यहाँ पे इस वाईफाई कनेक्शन कनेक्ट करने के लिए सिग्नल वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपको जो दिख रहा है इस पे डबल क्लिक कर दीजिएगा। डबल क्लिक करते ही यहाँ पे आपके सामने जो है पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखा रहा है कनेक्शन पासवर्ड का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे आपको अपने वाईफाई का पासवर्ड डालना है, जो हमारा ये वाईफाई है इसका पासवर्ड डालना है। तो फटाफट हम अपने वाईफाई का पासवर्ड डाल लेते हैं। आप भी अपने वाईफाई का जो भी पासवर्ड होगा पासवर्ड डाल दीजिएगा। यहाँ पे पासवर्ड डालने के बाद आप इंटर कर दीजिएगा। इंटर करने के बाद आप यहाँ से कनेक्ट मत कीजिएगा, आप यहाँ से ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए पासवर्ड तो हमने डाल दिया, बट अभी कनेक्ट नहीं हुआ क्योंकि हमने कनेक्ट नहीं किया था। पासवर्ड डालने के बाद अब हमें कनेक्ट करना है यहाँ से। यहाँ पे देखिए कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, कनेक्ट पे हमें क्लिक कर देना है। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आप वेट करिएगा, कनेक्टिंग में हमारा थोड़ा सा टाइम हो सकता है ले। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं आईपी भी हमारी आ चुकी है। जो भी हमारे नेट सर्वर से जो भी हमारा वाईफाई से कनेक्ट हुआ उसकी आईपी भी यहाँ पे शो कर लिया है। तो अब इसको हम यहाँ से अप्लाई कर देंगे और सेव कर देंगे। अब वापस से हमें नेटवर्क में जाना है। अब हमारा यहाँ पे वाईफाई तो कनेक्ट हो चुका है, ये देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई हमारा कनेक्ट दिखा रहा है, क्योंकि अब हमारा यहाँ पे कनेक्ट का ऑप्शन जो है गायब हो चुका है, अब सिर्फ डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आप डिस्कनेक्ट करना चाहें तो यहाँ से डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मुझे डिस्कनेक्ट नहीं करना है। अब हमें अपने जो है इस डीवीआर कैमरे को ऑनलाइन करना है। कहाँ से वो होगा, यहाँ पे आपको आ जाना इंस्टा ऑन क्लाउड पे। यहाँ पे आ सकते हैं, यहाँ पे देख दीजिएगा, यहाँ पे देख लीजिएगा ऑनलाइन आपका दिखा रहा है। अब आपका ये यहाँ पे जैसे हमारा वाईफाई के द्वारा हमारा इंटरनेट कनेक्शन कनेक्ट हुआ, यहाँ पे स्टेटस हमारा ऑनलाइन हो गया। अगर फिर भी आपका यहाँ पे स्टेटस ऑनलाइन नहीं होता है तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा इनेबल का ऑप्शन जो आ रहा है यहाँ पे टिक लगा है कि नहीं लगा है। अगर इस तरीके से आपके पास होगा तो यहाँ पे टिक करके अप्लाई करके सेव कर दीजिएगा, आपका यहाँ पे ऑप्शन 100% ऑनलाइन हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सेटिंग है, आपको अपने वाईफाई रिसीवर को प्लग करना है अपने cp plus के डीवीआर में। उसके बाद वाईफाई ऑप्शन पे आने के बाद आप अपना नेटवर्क ऑप्शन चूज़ कर लीजिएगा, उसका पासवर्ड डाल दीजिएगा। वहाँ से कनेक्ट करने के बाद इंस्टा ऑन क्लाउड पे आपका ऑनलाइन स्टेटस दिखाने लगेगा। तो इसी तरीके से आप भी अपने cp plus के ऑरेंज सीरीज के डीवीआर में वाईफाई रिसीवर के माध्यम से आप अपने डीवीआर को ऑनलाइन कर सकते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं आप अपने डीवीआर कैमरे को ऑनलाइन करने के बाद किस तरह से आप अपने कैमरे को अपने मोबाइल में जो है लाइव देख पाएँ, तो उसकी एक नेक्स्ट वीडियो आपको मिलने वाली इसी चैनल पे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हम आपके लेके आते रहते हैं अक्सर ऐसी नई नई वीडियो जिससे आप घर बैठे बहुत से आसानी से वो भी बिल्कुल फ्री में ये सारी जानकारी प्राप्त कर पाएँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।